पूर्मुखमंत्री हरीश रावत ने खाना खाते वक्त का एक वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है। वीडियो में पूर्मुखमंत्री ने खाने का स्वात बढ़ाने वाले घी की खासियत के बारे में बताया है। जो कि पहाडी गाय के दूद से बना हुआ है। उन्हों ये उसके दूद से बना हुआ घी है जिसे उनकी पत्नी ने अपने नाती के लिए मगाया है। जाते हैं जो कि शरी के लिए बहुत स्वास्थवर्दक होता है। इसके घी बनाने के वक्त में इसके दूद को भी उबाल करके पिर रही का जमोना जाती है। और जब दही जम जाती है तो दू, तीन, लिए चार दिन की दही को फिर मठा जाती है। मठ करके उससे नौनी निकल जाती है। और उनौनी तो आग में अच्छी आँच में उबालना पड़ता है। जिससे यो बेकाल के तब तो होते हैं निकल जाते हैं। और उसके सारे ऐलिमेंट जो हैं। जो पुरी रूप में धीव के रूप में परिशती है। और ये धीव कितना स्वासवर्दक और कितना उप्यूड़ी है। ये सत्त्य से बता चुछता है। पहले पहाड़ों में जो बैदी लोग होती है। वो इसी को सन्निपाथ हुजाए। काइफर सरचड़ जाए। और उतर में रहा होती है। तो 21 बार इसके लही को पाने सी तुछता है। ये वो ब्रामी की सार पराते थी। उसका जवर उतर जाता है। डैनिल में भी सर में ज़र चड़ जाए। तो ये लाब्दायक होती है। और इसका पाउडरी हुपी ओक्ण की सार बख्राइक है। इस तरी के पाउडर जियुक्त पाउडर जी। तो जीलाब्दायक है। पाउडरी जाए। वैसे जो साहीवाल और दूसरी नस्ट की भारती गाये हैं उनका दूर भी यदि इसी प्रोश्च से मथा जाए और बिलो आ जाए तो उसका गीम भी काफी कीम्ती भी होगा स्वासित अजया आप भी क्रहें तक अल्यूज